Hey what's up guys, welcome to the complete web development course, जहां पर हम HTML, CSS और Javascript के कंसेप्ट्स को बेसिक से एडवांस लेवल तक पढ़ रहे होंगे। ये हमारी Playlist है, इसको जाके Bookmark कर लेना सो that easily accessible रहे आपके ब्राउजर के अंदर ही। आज हम पढ़ेंगे introduction to HTML. आज हम देखेंगे HTML एक्चुअली होता क्या है, कैसे काम करता है, Anatomy of HTML मतलब किन किन कंपोनेंट से मिलकर HTML बन रहा होता है। HTML stands for hyper text markup language. Markup language होती है ये बेसिकली। Markup Language का मतलब क्या होता है वो हम भी हम पढ़ेंगे इसके अंदर नीचे। ये एक ऐसी Markup Language है जिसकी हेल्प से आप लोग वेब पेजेस बना सकते हो। Markup Language है ये, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है। इसकी हेल्प से आप लोग प्रोग्राम नहीं कर सकते, आप कंप्यूटर को नहीं बता सकते कि किस किस तरीके से कैलकुलेशंस करनी है, नहीं। कंटेंट का फॉर्मेट क्या होना चाहिए वो डिफाइन करता है हमारा HTML. तो ये बेसिकली आपको वेब पेजेस के लिए काम में आता है। HTML describes the structure of a web page. HTML consist a series of elements, उनमें से कुछ एलिमेंट्स को आज हम समझ रहे होंगे। HTML tells the browser how to display the content. तो आप जरा समझते हैं Markup Language का मतलब क्या होता है। ये बेसिकली एक ऐसी लैंग्वेज होती है जिसकी हेल्प से आप लोग बता पाते हो कि कंटेंट के अंदर चीज़ों को किस तरीके से फॉर्मेट करना है, किस चीज़ को टाइटल बनाना है, किस चीज़ को इमेज बनाना है, किस चीज़ को हेडिंग बनाना है, किस चीज़ को पैराग्राफ बनाना है। यहाँ पर कंपैरिजन करने के लिए एक डॉक्यूमेंट है। इस डॉक्यूमेंट में आप देख सकते हैं कि एक एडिटर ने कुछ एडिटिंग नोट्स लिखे हैं, राइटर ने कुछ राइट कर दिया है, उसके बाद एडिटर ने अपने कुछ नोट्स लिख दिए हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर उसने किसी वर्ड के ऊपर ये डंडा लगा दिया, इसका मतलब इस वर्ड को हटाना है, डिलीट अ वर्ड। अगर ऐसे स्लैश कर दिया इसका मतलब डिलीट अ लेटर, ऐसे कर दिया तो क्लोज अप स्पेस, यहाँ पर बेसिकली स्पेस को हटाना है। तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट मार्कअप्स होते हैं। इसी तरीके के मार्कअप्स हमारे HTML के अंदर भी डिफाइंड होते हैं। अगर आपने किसी चीज़ को टाइटल टैग्स के अंदर डाल दिया है तो वो बताता है कि ये टाइटल बनेगा। अगर आपने किसी चीज़ को हेड के अंदर डाल दिया तो वो बताता है कि ये हेडिंग बनेगी। अगर किसी चीज़ को आपने बी में डाल दिया तो वो बताएगा कि ये बोल्ड के अंदर ये कैरेक्टर्स लिखे जाने चाहिए एंड सो ऑन। इनमें से कुछ कुछ को अभी हम देख रहे होंगे और बाकी को हम पढ़ रहे होंगे आने वाली वीडियोस के अंदर। तो हमें ये समझ में आने लग गया होगा कि HTML एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है। प्रोग्रामिंग के अंदर आप लोग कंप्यूटर को प्रोग्राम कर सकते हो, बता सकते हो कि two plus three equals to five. ऐसा HTML के अंदर नहीं कर सकते। HTML में आप बता सकते हो कि किसी कंटेंट को आपको किस तरीके से शो करना है। अगर मैंने हेलो को एच वन में लिखा है तो इसका मतलब मैं चाहता हूँ कि ये बड़ा दिखे। अगर मैंने हेलो को पी में लिखा है तो मैं चाहता हूँ कि हेलो जो है वो पैराग्राफ फॉर्म में दिखे। ये बात क्लियर है? तो ये तो बहुत सिंपल था। बेसिकली HTML एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है, एक Markup Language है। अब हम बात करेंगे anatomy of HTML tags. HTML के अंदर ये जितनी भी चीज़ें हैं सब के सब टैग्स होते हैं। HTML, head, title, body, ये सारे सारे डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स होते हैं जो हमने देखे थे ना। HTML consist a series of elements. अब जरा इन एलिमेंट्स की बात करते हैं। यहाँ पर मैंने बहुत कम एलिमेंट्स लिखे हुए हैं, इसके अलावा और भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एलिमेंट्स होते हैं। हम जरा समझेंगे कि एलिमेंट्स के अंदर क्या क्या कंपोनेंट होते हैं, किन किन चीज़ों से मिलकर कोई भी एलिमेंट आपका बन रहा होता है HTML के अंदर। लेकिन अगर आपको जानने हैं कि ये HTML elements मिले कहाँ से मुझे, तो ये मिले हैं मुझे एक वेबसाइट है W3Schools। ये एक बहुत अच्छी वेबसाइट है जहाँ पर प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन दे रखी है आपको HTML की। तो अगर आप लोगों को HTML के बारे में पढ़ना है तो इसके ऊपर आप जाके चेकआउट कर सकते हो, HTML tutorial में जाएंगे और यहाँ पर आप देख रहे हो सारी की सारी HTML के बारे में चीज़ें लिखी हुई हैं। HTML elements में जाएंगे तो हमें यहाँ पर एलिमेंट्स देखने को मिलेंगे, H one, P, H one basically heading के लिए होता है। हमारे पास एच वन से लेकर एच सिक्स तक एलिमेंट्स होते हैं जो कि हेडिंग के लिए काम में आते हैं। इसके अलावा पी टैग होता है जो कि पैराग्राफ के लिए काम में आता है। आप इसको बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हो जब भी आपको कोई कंटेंट लिखना होता है। तो बेसिकली ये जो कंटेंट आपकी वेबसाइट में लिखा हुआ है ना, ये सारा सारा पैराग्राफ में लिखा हुआ है, पी टैग में लिखा हुआ है। इसके अलावा बॉडी होता है, हेड होता है, इन सबको हम एक एक करके पढ़ रहे होंगे। इन सभी के अंदर हम डिटेल में जा रहे होंगे आने वाली क्लासेस के अंदर। अभी हम देखते हैं anatomy of HTML tags, मतलब HTML टैग्स किस तरीके से बन रहे होते हैं। Never skip the end tag यहाँ पर लिखा हुआ, ये भी एक इंपॉर्टेंट लाइन है। बेसिकली इसका मतलब ये है कि कुछ HTML के एलिमेंट्स ऐसे होते हैं जिनको आपको स्टार्ट करने के बाद बंद करना ज़रूरी होता है। ऐसे एक्चुअली बहुत सारे HTML टैग्स होते हैं, जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे HTML को स्टार्ट किया तो HTML को बंद किया, बॉडी को स्टार्ट किया तो बॉडी को बंद किया। सिमिलरली यहाँ पर देख रहे हो पी को स्टार्ट करके पी को बंद नहीं किया। तो कई बार आप चाहो तो बंद ना भी करो तो भी आपका काम चल जाता है, लेकिन हमेशा आपके पास एक गुड प्रैक्टिस होती है कि आपको हमेशा ऐसे टैग्स को जो कि non empty HTML elements हैं उनको हमेशा बंद भी करना चाहिए। यहाँ पर लिखा हुआ है However, never rely on this, unexpected results and errors may occur if you forget the end tag. तो end tags को हमें भूलना नहीं चाहिए यहाँ पर। लेकिन मैंने एक और बात बोली, non empty HTML elements. Basically empty HTML elements वो होते हैं जिनके अंदर आप लोगों को एंड टैग बताने की जरूरत नहीं होती है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं बी आर टैग बेसिकली एक लाइन ब्रेक टैग होता है जिसके अंदर आप लोगों को कोई भी क्लोजिंग टैग बताने की जरूरत नहीं होती। तो ये इंपॉर्टेंट HTML टैग्स होते हैं, बेसिकली इन्हीं की हेल्प से आप लोगों की पूरी की पूरी वेबसाइट बन रही होती है। वेबसाइट के अंदर यही सारे टैग्स यूज हो रहे होते हैं। लेकिन अगर आपको समझ में नहीं आ रही है टैग किस तरीके से काम करते हैं तो वो भी हम समझेंगे, और कितने कितने टाइप के टैग होते हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट टैग्स होते हैं, वो हम इस HTML course के अंदर आगे पढ़ ही रहे होंगे। सबसे पहले मैं लेके जाना चाहूँगा आपको एक वेबसाइट के ऊपर which is Codepen, जहाँ पे आप लोग ऑनलाइन ही अपना कोड लिख सकते हो। हम इस वाली वीडियो के अंदर Codepen यूज कर रहे हैं, इसके बाद वाली सारी वीडियोस के अंदर हम एक दूसरा टूल यूज कर रहे होंगे जिसको आप डाउनलोड कर सकते हो which is called V S code. एक बहुत अच्छा कोड एडिटर है विजुअल स्टूडियो कोड, लेकिन उसको इंस्टॉल कर रहे होंगे, उसको यूज कर रहे होंगे अगली वीडियो में। अभी मैं आपको समझाना चाहता हूँ बेसिकली कि ये सारे के सारे टैग्स काम कैसे करते हैं। तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा इस Codepen के अंदर मैंने लेआउट चेंज कर लिया है। यहाँ पर हमें दिख रहा है तीन चीज़ें, ऊपर HTML है, यहाँ नीचे CSS है और नीचे Javascript है। तो इन तीन चीज़ों से ही हमारी वेबसाइट बनती है, ये तो हमें समझ में आ गया। मैं इनको ज़रा मिनिमाइज़ कर देता हूँ, ठीक है, मिनिमाइज CSS एडिटर और मिनिमाइज Javascript एडिटर, इनको हम बाद में समझ लेंगे। पहले हम HTML एडिटर में आते हैं और थोड़ा साइज भी बड़ा कर लेते हैं। अब जरा समझते हैं एक एक करके टैग्स को। सबसे पहले हम बात करेंगे एच वन टैग्स की। एच वन टैग बेसिकली सबसे बड़ा हेडिंग टैग होता है। एक वेबसाइट के अंदर सिर्फ एक ही हेडिंग होनी चाहिए। जैसे आपके न्यूज़पेपर्स के अंदर सबसे ऊपर एक हेडिंग लिखी होती है, नीचे कुछ कंटेंट लिखा होता है, बेसिकली इमेज वगैरह लिखी होती है। इसी तरीके से सबसे बड़ी जो हेडिंग होती है वो हमारी एच वन टैग से आती है। वो लिखेंगे कैसे? सबसे पहले हम एंगुलर ब्रैकेट लगाएंगे, एच वन, उसको क्लोज करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर जो भी लिखोगे ये सारा का सारा आपके एच वन टैग में आएगा। लेकिन मैं हमेशा क्या ट्राई करता हूँ कि पहले मैं क्लोजिंग भी लगा देता हूँ, जिससे कि मैं क्लोजिंग लगाना भूल ना जाऊँ। तो ये एक अच्छी प्रैक्टिस होती है सो that कभी भी आप क्लोजिंग टैग्स को ना भूलो। इसके अंदर हम लिख सकते हैं this is the बिगेस्ट टैग। तो यहाँ पर देख रहे हो सबसे बड़ा होगा ये। अभी हम देखते हैं ये लोड हो जाने वाला है थोड़ी देर में। This is the biggest tag. इससे अगर हमें छोटा कुछ चाहिए तो हम यहाँ पर लिखेंगे एच टू, एच टू, इसको हम क्लोज कर देंगे और इसके अंदर मैं कुछ लिखूंगा दिस इज एच टू। तो आप देखोगे ये दूसरी लाइन के अंदर दिस इज एच टू लिखा आ रहा है और बीच में एक स्पेस भी है, बीच में एक खाली लाइन है। आपको लग रहा होगा मैंने यहाँ पर एक खाली लाइन लगाई है तो इसीलिए वो खाली लाइन आ रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर मैं यहाँ पर चार पांच खाली लाइन्स पे लगा दूंगा और इसको मैं रिलोड होने दूंगा तो भी आप देखोगे यहाँ पर सिर्फ एक ही खाली लाइन आ रही है। तो ऐसा होता है बेसिकली HTML आपका डिफाइन करता है किस तरीके से चीज़ें दिखनी चाहिए, लेकिन अगर आप लोगों को बीच में लाइन ब्रेक चाहिए तो उसके लिए आप लोगों को एक लाइन ब्रेक नाम का टैग यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। So this is your B R tag. और जैसे मैंने आपको बताया था बी आर टैग के अंदर कोई भी एंड टैग नहीं होता है। देख रहे हो यहाँ पर लिखा है B R tag defines a line break. B R element एक एम्प्टी HTML element होता है, इसके अलावा इमेज होता है हमारे पास, इसके अलावा एक एच आर एलिमेंट होता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एलिमेंट होते हैं जो हम देख रहे होंगे। बी आर एलिमेंट की हेल्प से आप लोग लाइन ब्रेक लगा सकते हो। अगर आपको दो लाइन का स्पेस चाहिए तो इस तरीके से लगा सकते हो। सपोज करो आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन चाहिए तो उसके लिए होता है हमारे पास एच आर, एच आर टैग, तो हॉरिजॉन्टल रूल यहाँ पर आ जाता है और आप देखोगे एक लाइन आ जाएगी यहाँ पर हॉरिजॉन्टली। तो इस टाइप से अगर आप लोगों को सेग्रीगेशन करना है दो चीज़ों के बीच में तो हम ऐसे करते हैं। इसके अलावा एक पी टैग हम यूज़ कर रहे होते हैं काफ़ी बार, ठीक है, तो वो होता है हमारा पी, और यहाँ पर हम काफ़ी सारी चीज़ें लिख सकते हैं। This is a small text. आपकी वेबसाइट में सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाने वाला एलिमेंट आपका एक पैराग्राफ एलिमेंट ही होता है, क्योंकि पैराग्राफ्स को ही हम ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हैं। इसके बाद एच वन को एक वेबसाइट में एक ही बार यूज़ करना चाहिए एक पेज के अंदर, और एच टू को आप डिफरेंट डिफरेंट टाइम्स यूज़ कर सकते हो। लेकिन ये एक introduction to HTML video है, इसके अंदर मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा हर एक एलिमेंट के अंदर कि कितने एलिमेंट होते हैं, क्या क्या करते हैं वो एलिमेंट्स, उन सभी को हम देखेंगे आने वाली वीडियोस में डिटेल में। इसके अंदर मैं बस समझाना चाहता हूँ आपको कि हाँ किस तरीके से आपका HTML काम करता है। हम पढ़ रहे थे anatomy of HTML tags, right. तो किस तरीके से हमारी एनाटॉमी होती है वो जरा समझते हैं। तो मैंने ऐसा बताया आपके पास एक ओपनिंग टैग होता है, एक क्लोजिंग टैग होता है, ये तो हमने समझ लिया, ओपनिंग टैग और क्लोजिंग टैग। इसके बीच में हम लिखते हैं जो चीज़ वो होती है हमारी कंटेंट, और ये पूरा का पूरा जो चीज़ होती है ये मिलकर बनाता है हमारा एलिमेंट। इसके अलावा अगर हम चाहें अपने टैग्स को, अपने एलिमेंट को कुछ और फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करना, कुछ और पावर देना, तो उसके लिए हमारे पास एट्रीब्यूट्स का भी सपोर्ट होता है। यहाँ देख रहे हो एट्रीब्यूट, तो हमने यहाँ पर एक एट्रीब्यूट बनाया विच इज़ क्लास एट्रीब्यूट. इस क्लास एट्रीब्यूट की हेल्प से हम इस पैराग्राफ टैग को बता सकते हैं कि इसकी क्लास क्या है, जिसकी हेल्प से इसके अंदर हम बाद में यूज़ कर सकते हैं। मे बी क्लास की हेल्प से हम CSS के अंदर स्टाइलिंग देना चाहें, या फिर क्लास की हेल्प से हम इसको कहीं पे रेफरेंस करना चाहें। आपके पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एट्रीब्यूट्स होते हैं। ये क्लास एट्रीब्यूट जो होता है ये ग्लोबल एट्रीब्यूट होता है, इसका मतलब ये सारे के सारे HTML टैग्स के अंदर अवेलेबल होता है। तो आप सारे के सारे HTML टैग्स के अंदर क्लास एट्रीब्यूट लगा सकते हो और आप बता सकते हो कि इस एलिमेंट की क्लास क्या है। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमें याद रखनी है कि एट्रीब्यूट्स जो होते हैं हमारे, उनकी वैल्यूज़ को हमेशा हमें डबल कोट्स में लिखना होता है। तो हमें करना क्या होता है, हमारे पास सबसे पहले होता है एट्रीब्यूट का नेम, उसके बाद इक्वल टू डबल कोट्स के अंदर एट्रीब्यूट की वैल्यू। तो पहले आएगा आपका नेम, और बाद में आएगा उसकी वैल्यू। आप वैल्यू को डबल कोट्स में चाहो तो ना भी लिखो तो भी आपका काम चल जाएगा, लेकिन हमेशा ये एक रिकमेंडेड प्रैक्टिस होती है कि हमेशा डबल कोट्स में लिखो। बेसिकली अगर आपके एट्रीब्यूट्स की जो वैल्यू है उसके अंदर कोई स्पेस नहीं है तो आप उसके अंदर आप डबल कोट्स को इग्नोर भी कर सकते हो, लेकिन फॉर अ गुड प्रैक्टिस हमेशा हम क्या करेंगे, एट्रीब्यूट की वैल्यूज़ को डबल कोट्स में लिखा करेंगे, जिससे कि हमारी कंसिस्टेंसी मेंटेन रह सके और हमारा कोड थ्रू आउट हमेशा एक कंसिस्टेंट रह सके। क्लास के अलावा और भी डिफरेंट डिफरेंट एट्रीब्यूट्स होते हैं, जैसे कि आईडी, स्टाइल, जो आपके एलिमेंट्स को कुछ और एक्स्ट्रा फंक्शनैलिटी दे सकते हैं। ये एट्रीब्यूट्स मुझे पता कहाँ से चल रहे हैं, तो बेसिकली इसके लिए दोबारा से हम जाएंगे W3Schools के ऊपर। यहाँ पर इस वेबसाइट को आप बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे होगे डॉक्यूमेंटेशंस के लिए। यहाँ पर हम लिखते हैं HTML attributes और देखते हैं क्या आता है। HTML attributes, इस पर जाते हैं तो हम यहाँ पर पढ़ सकते हैं एट्रीब्यूट्स के बारे में, थोड़ी और इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। और I would definitely encourage you all कि आप यहाँ पर आओ और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें पढ़ो एट्रीब्यूट्स के बारे में और different different HTML tags के बारे में। यहाँ पर लिखा हुआ है all elements can have attributes, और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ए टैग के पास एचरेफ एट्रीब्यूट है, इमेज टैग के पास एस आर सी एट्रीब्यूट है। अगर आपको समझ नहीं आ रहा ये इमेज टैग क्या है, ए टैग क्या है, तो ये सब हम डिटेल में अलग अलग वीडियोस में पढ़ रहे होंगे, इमेज को अलग पढ़ रहे होंगे, लिंक्स को अलग पढ़ रहे होंगे, तो डोंट वरी। अभी बेसिकली ये Introduction to HTML वाली वीडियो है जहां पर मैं आपको बस Anatomy बता रहा हूं कि एट्रीब्यूट होते हैं कुछ जिनसे एलिमेंट्स को कुछ एक्स्ट्रा फंक्शनैलिटी मिल रही होती है। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हमारे पास एट्रीब्यूट्स होते हैं डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स के अंदर। HTML के ऊपर ही सारी सारी वेबसाइट्स आज की डेट में बनी होती हैं। आपकी वेबसाइट्स के अंदर CSS ना हो, Javascript ना हो तो भी काम चल जाएगा, लेकिन आपकी वेबसाइट में अगर HTML नहीं है तो वेबसाइट बन ही नहीं सकती इंटरनेट के ऊपर। एक्चुअली कुछ वेबसाइट्स हैं भी जो सिर्फ HTML के बेसिस पे ही बनी हुई हैं, जैसे ये वेबसाइट info dot cern dot C H, ये एक्चुअली सबसे पहली वेबसाइट है जो कि इंटरनेट के ऊपर डली थी, जिसके अंदर सिर्फ HTML का यूज हुआ है। 1989 में सर्न के एक साइंटिस्ट ने ये वेबसाइट बनाई थी, आप यहाँ पर जाके पढ़ भी सकते हो इसके बारे में। Tim Berners Lee, British scientist, invented world wide web in 1989 और आज हम इसको यूज़ कर पा रहे हैं। तो सिर्फ HTML का यूज़ करके भी आपकी वेबसाइट बन जाती है। यहाँ पर आप जाके देख सकते हो, इस वेबसाइट को चला के देख सकते हो। सिंपल इसमें HTML use हो रहा है, नो CSS और नो Javascript. लेकिन हम अगर HTML और CSS और Javascript एक साथ लगा दें तो हम बहुत ही कमाल कमाल की वेबसाइट्स बना पाते हैं। वो सब हम देख रहे होंगे आने वाली वीडियोस के अंदर। इसमें हमने देखा HTML का इंट्रोडक्शन। इस वेबसाइट का लिंक और हमारी इस पीडीएफ का लिंक आप लोगों को मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हमारे टेलीग्राम के ऊपर ये सारी चीज़ें डलती जा रही हैं, तो जाके आप लोग वहां पर जाके इसको एक्सेस कर सकते हो। और मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर हम हेड टैग के बारे में बात करेंगे, HTML के अंदर थोड़ा और डीप में जा रहे होंगे।